Hey guys, I am Shraddha और आज मैं घर पे आपको दो तरह का सेरेलेक बनाना बता रही हूँ। पहला है Apple Cerelac, तो इसको बनाना बहुत आसान है। ताज़े एप्पल से आप घर पे बना सकते हैं जब भी मन करे अपने बेबी को खिलाना हो। तो हमने एक पीस सेब लिया है एंड आपका बच्चा जैसा डाइजेशन हो उसका एंड जितना बड़ा हो उसके अकॉर्डिंग आप एक पूरा सेब भी ले सकते हैं। बट मैं अगर छोटा बच्चा आपका तो एक कम से कम अगर आपका बच्चा आठ नौ महीने का तो आप ये एक पीस सेब से बना सकते हैं। तो इसमें मैंने एक चीनी थोड़ी सी मिक्स कर ली है ताकि टेस्ट फीका ना लगे, बाकी आपके ऊपर है ऐड करें या ना करें। और हम घी नहीं डाल रहे हैं बिकॉज़ घी थोड़ा हैवी हो जाता है डाइजेशन के लिए। आप चाहें तो पहले सेब को थोड़ा सा घी में भून के फिर ये प्रोसेस करें या फिर आप डायरेक्टली बॉयल करके पकाएं। तो इसमें हमने आधा कप पानी डाला था और इसको आप देखने अच्छे से बॉयल करके हम हमें सेब को पका लेना है बढ़िया से। और जैसे जैसे ये हल्का पकता जाएगा ना, ये ट्रांसपेरेंट पेरेंट हो जाएगा, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जस्ट हमें दो मिनट लगते हैं, दो मिनट से भी कम ही टाइम लगता है सेब को पकने में। और अगर आप छोटे-छोटे पीसेस करके डालेंगे तो और भी ज़्यादा कम टाइम लगेगा। तो ये देखिए बॉयल हो रहा है लगातार एंड हमारा एप्पल जो है कुक हो रहा है। तो ये आपका बेस्ट ऑप्शन है। आप घर पे मार्केट से सेरेलेक लेकर आते हैं, खिलाते हैं, पता नहीं कैसा है, क्या ऐड है उसमें, क्या सेफ़ है बच्चों के लिए या नहीं, तो आप इसे घर में बना के इस तरीके से खिलाएं। और आप खुद बनाएंगे क्या क्या आपने डाला है अपने बेबी के हेल्थ के अकॉर्डिंग, क्या उसको फ़ायदा करेगा ये सब, तो बहुत बेटर होता है घर पे बना करके बेबी फूड्स बेबी को खिलाना, उसके हेल्थ के लिए भी एंड उसके सेफ्टी पर्पज़ से भी। तो देखिए बॉयल हो गया था अच्छे से दो मिनट, और मैं इसको दबा के दिखा रही हूँ कि एकदम जो हमारा एप्पल है ना वो एकदम बढ़िया से मैश हो जाएगा। दैट्स मीन हमारा एप्पल कुक है एकदम खिलाने लायक। तो ये देखिए, वैसे तो अगर आपका बच्चा बड़ा हो गया हो, एक साल से ज़्यादा का हो, डेढ़ साल का हो, दो साल का हो, उसके दांत भी पूरे आ गए हैं तो एप्पल को खिलाना ज़्यादा बेटर है। बट अगर आप भी आपके बच्चे के टीथ नहीं हैं तो आप उसको इस तरीके से खिला सकते हैं सेरेलेक बना के। तो ये देखिए, इस पहले इसको हम डाल देंगे, थोड़ा ठंडा कर लेंगे, उसके बाद इसको डाल के हमें इसको ग्राइंड करना है। अगर इन केस आपके बच्चे को एप्पल का टेस्ट पसंद नहीं आए तो आप इसमें Homemade Cerelac भी डाल सकते हैं। मैं वो भी आपका वीडियो ज़रूर अपलोड कर दूंगी बहुत जल्द कि Homemade Cerelac कैसे बनाना है। तो ये देखिए एकदम बढ़िया स्मूथ पेस्ट बन के रेडी है। इसमें मैंने थोड़ा सा दूध भी डाल लिया था, दैट्स वाई कलर इतना वाइट आया है। तो ये देखिए काफ़ी गाढ़ा भी है। अब इसमें थोड़ा सा मैं दूध और मिला लूँगी, और जैसे मैंने कहा कि सेरेलेक भी मिला सकते हैं या मिल्क पाउडर भी मिला सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से बढ़िया से हमारा Apple Cerelac रेडी है खिलाने को बच्चे को। ये baby food हमारा रेडी है। सेकंड वाला है वो वेजिटेबल वाला है, that's mean potato Cerelac है। ये आलू से बनाएंगे हम सेरेलेक को। आप चाहें तो इसको, जो सेरेलेक है ग्रीन वेजिटेबल लौकी का भी बना सकते हैं, पालक का भी बना सकते हैं। फ़िलहाल मैं आलू से बना के दिखा रही हूँ बिकॉज़ आलू क्या होता है हेल्थ के लिए अच्छा होता है। बच्चा अगर आपका पतला दुबला आप इसे दें तो उसकी तंदुरुस्ती भी अच्छी से बनेगी, ये थोड़ा वेट गेन करेगा अगर आपके बच्चे का वेट बहुत कम है तो। तो ये देखिए, इसको हमने एक आलू अच्छे से बॉयल करके अच्छे से छिल के वॉश करके रखा है एंड इसको हमें ना मैश कर लेना है। आ, या तो आप कद्दूकस कर लें या तो फिर मैश कर लें, और ईज़िली मैश हो जाता है, काफ़ी अच्छे से बॉयल हो गया है। तो ये देखिए अच्छे से मैश हो गया ये। और अब हमें करना क्या है कि इसको हमें पकाना है। जैसे हमने एप्पल वाला पकाया था तो सेम वे से एप्पल को हमने पानी में पकाया था, इसे हम दूध में पकाएंगे। बिकॉज़ एप्पल को दूध में जब पकाओ तो क्या होता है कि या तो दूध फट जाता है या तो वो टेस्ट ख़राब हो जाता है, इसलिए हम पहले एप्पल को पानी में हमेशा पकाना चाहिए, उसके बाद फिर बाद में दूध ऐड करना चाहिए। और इसको हम डायरेक्टली दूध में पका सकते हैं। तो इसको दूध में थोड़ी सी चीनी डाल देंगे और दूध के साथ आधे कप दूध के साथ अच्छे से हम पहले पका लेंगे इसको बढ़िया से। और ये देखिए बॉयल हो रहा है दूध, और ये बॉयल्ड है तो ये जल्दी से पक भी जाते हैं। तो हमने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच चीनी ऐड किया है टेस्ट के लिए। चीनी कम ही ऐड करें, ज़्यादा बेटर है, शुगर नुकसान करता है वैसे भी, बट टेस्ट के लिए थोड़ा सा आप ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से बॉयल कर लिया है, देखिए कैसे बॉयल आ रहा है, और इसको लगातार चलाते रहेंगे। हमारा आलू पक गया है, दूध में एकदम घुल गया है। तो अब हमें क्या करना है, या तो आप इसे मैशर के साथ अच्छे से मैश करके एकदम हलवा जैसे रेडी कर लें, और या तो फिर हम इसको ग्राइंड करके एकदम स्मूथ सेरेलेक बना के रेडी कर लेंगे। अभी मैं बोलूँगी कि अगर आपको और बेटर बनाना, आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है, डाइजेशन उसका अच्छा है, तो आप इसको आलू को पहले हल्का घी में रोस्ट करके फिर दूध और चीनी डाल के बॉयल करके पकाएं। अदरवाइज़ आप डायरेक्टली ऐसे पकाएं। तो ये थोड़ा सा अभी ठंडा नहीं हुआ है, थोड़ा सा इसको हम ठंडा कर लेंगे और मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड करके एकदम स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। तो उसको अब हम थोड़ा सा ठंडा कर लिया मैंने और इसको मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो एक मिनट भी नहीं लगता है, अच्छे से ग्राइंड हो जाता है, एकदम बढ़िया स्मूथ पेस्ट है। उसको मैं जो सेरेलेक वाला बोल है उसमें मैं अपने ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और आप देख सकते हैं काफ़ी थिक है। इस पर भी आप दूध ऐड कर सकते हैं, अगर आपको इतना थिक खिलाना देन ओके, अगर आपको और पतला करना तो आप थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं इसमें, अपने अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी मैनेज कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा आलू का सेरेलेक भी पसंद है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो then please like share and subscribe. Thank you.